Hello everyone, welcome to my channel Excellent Coaching. MPC 011 का ब्लॉक वन चल रहा है और इसमें हम सिगमंड फ्रॉइड की Psychoanalytic Therapy आज पढ़ेंगे। तो Psychoanalytic Therapy जो है सिगमंड फ्रॉइड की, it involves relieving repressed fantasies. तो इसमें वो क्या करते थे, जो लोगों की दबी हुई फैंटेसीज हो या फियर हो या उनकी फीलिंग्स हो, विशेज़ हो, जो भी रिप्रेस्ड है, अनकॉन्शियस माइंड में दबी हुई है, उसको बाहर लाने की कोशिश करते थे। जो भी फीलिंग्स और थॉट थे जो उनके अनकॉन्शियस माइंड में चले गए हैं, दबे हुए हैं, जिनकी वजह से उनकी लाइफ में आज प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं, मेंटल प्रॉब्लम्स हो रही हैं। दिस प्रोसेस इन्वॉल्व्स ट्रांसफेरेंस। एक टेक्निक होती है इसमें ट्रांसफेरेंस, जिसका मतलब होता है कि आप projection of the attitude and emotion originally directed towards the parents on to the analyst. इस लाइन का मतलब ये है कि जब वो थेरेपी कर रहे होते हैं अपने पेशेंट्स की, तो वो कैसे करते थे, जैसे उनके रूम में आपने टिपिकली जैसे एक कोई किसी सीरीज़ में या कहीं मूवी में देखा होगा कि एक साइकोलॉजिस्ट एक कमरे में होता है, सोफे पे सामने पेशेंट बैठा होता है, उसके साथ साइकोलॉजिस्ट सामने बैठा होता है एक चेयर पे, उसके हाथ में डायरी होती है, वो नोट कर रहा होता है। जो पेशेंट होता है वो बोलता रहता है, बोलता रहता है कुछ ना कुछ, और वो नोट करता जाता है साइकोलॉजिस्ट। तो वो एक टिपिकल तरीका होता था सिगमंड फ्रॉइड का, क्योंकि वो अपने पेशेंट्स को, क्लाइंट्स को बोलने देते थे कि आपके मन में जो आ रहा है वो बोलते जाओ, बिना रुके, बिना हेजिट के, बिना हेजिटेशन के, बिना सोचे, सोच के नहीं बोलना, जज करके नहीं बोलना है कि मुझे क्या बताना है क्या नहीं बताना। वो ये बोलते थे कि मैं साइकोलॉजिस्ट हूँ, आप मेरे सामने कुछ भी बोल सकते हो, बिना सोचे बोलते जाओ, मैं आपको जज नहीं करूँगा यहाँ पे, मैं खाली उससे आपकी बीमारी ठीक करूँगा। तो वहाँ पे वो पेशेंट लगातार बोलते रहते थे जो उनके मन में आता था, जिसको हम फ्री एसोसिएशन टेक्निक बोलते हैं। वो अपने सपनों के बारे में, अपने, अ, जो भी सारा दिन की जो भी चीज़ें हैं उनके माइंड में थॉट, ऐसे करते करते क्या होता था, कई बार अपने मन की पुरानी बातों पे चले जाते थे, अपनी रिप्रेस्ड मेमोरी पे बात करते करते उनको एक से दूसरी चीज़ याद आती थी, एसोसिएशन में होती थी, एक, एक बात बोली उससे दूसरी बात याद आ गई, पुरानी बचपन की, उससे फिर और पीछे की बात याद आई। ऐसे करते करते उनके अनकॉन्शियस माइंड तक लेके जाते थे सिगमंड फ्रॉइड उनकी बातों से, ठीक है। तो अब यहाँ पे ये ट्रांसफेरेंस टेक्निक का मतलब ये है कि कई बार वो बात करते करते पेशेंट इतना खो जाते थे कि उनको जो पुरानी बात याद आ जाती थी, तो उनका जो गुस्सा या कह लो या जो उनका बिहेवियर अपने पेरेंट्स के लिए या अपने सिबलिंग्स के लिए या अपने टीचर की तरफ या बचपन में किसी भी ऐसे पर्सन की तरफ कोई इमोशंस रही होंगी जो उनके माइंड में दबी होंगी, जो बाहर आ रही हैं और वो उनको परेशान कर रही थी, वो उस इमोशन को अपने एनालिस्ट यानी अपने साइकोलॉजिस्ट, अगर फ्रॉइड है तो उनके ऊपर शो करने लगते थे। तो मान लो पेरेंट के ऊपर कोई गुस्सा था जो बात करते करते याद आया और वो गुस्सा होने लग गया अचानक और अपने एंड साइकोलॉजिस्ट के ऊपर गुस्सा होने लग जाते थे। वो सिगमंड फ्रॉइड से ही गुस्से में, एंगर में बात करना शुरू कर देते थे, वो गुस्सा उनके ऊपर ही निकालना शुरू कर देते थे। तो बेसिकली यहाँ पे फ्रॉइड क्या चाहते थे कि जो इमोशन है ना वो निकल जाए बाहर, वो दबी ना रहे, क्योंकि वो दबी रहेगी तो परेशान करेगी, उसको बाहर निकालना है। तो ट्रांसफेरेंस के थ्रू अपने मन में अगर मान लो किसी बचपन में किसी के लिए बहुत ज़्यादा कि, किसी का बहुत ज़्यादा अफेक्शन थी, अफेक्शन था, वो वो इंसान उससे बिछड़ गया, उसके बाद वो उसको याद करते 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 मेमोरीज में वो पहुंचा, वो अफेक्शन वो उसको याद आ रही है तो वो अफेक्शन अपने साइकोलॉजिस्ट के ऊपर सेम अफेक्शन दिखाना शुरू कर देता है पेशेंट, क्योंकि वो अपनी मेमोरीज में खोया होता है, उसको ध्यान नहीं होता कि वो किसकी तरफ वो इमोशन दिखा रहा है, उसको बोलते हैं ट्रांसफेरेंस, ठीक है। तो वही सेम इमोशन एटीट्यूड वो अपने एनालिस्ट के ऊपर दिखाने लग जाता है। This is necessary for successful treatment, Freud कहते हैं ये बहुत ज़रूरी है ट्रीटमेंट के लिए। Access to these repressed fear, ये जो दबे हुए फियर या इमोशन है ना जिनसे लोग भागते हैं, इनको एक्सेस करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये दबी हुई चीज़ें लोगों को परेशान करती हैं, वो इन चीज़ों को भूलना चाहते हैं तो भूल चुके होते हैं, वो इतना नीचे दबा देते हैं अपने माइंड में, अपनी मेमोरीज़ में कि उनको याद ही ना आए, क्योंकि वो चीज़ें जब याद आएंगी तो उनको बुरा लगेगा, उनको हर्ट होगा, फिर वो टेंशन में आ जाएंगे, वो परेशान होंगे, उनको एंग्जाइटी होगी, क्योंकि वो पुरानी बातें थी जिससे वो उसको छोड़ के आगे बढ़ चुके हैं। क्यों छोड़ के आगे बढ़ चुके हैं? क्योंकि वो चीज़ें उन्हें परेशान करती हैं, लेकिन वो एक्चुअली में आगे नहीं बढ़ चुके होते, वो उनके माइंड में वो दबी हुई चीज़ें अभी भी उनको परेशान करती हैं, अभी भी उनके बिहेवियर में जो, अ, जो एबनॉर्मेलिटी नज़र आती है या जो मैल एडजस्टमेंट नज़र आती है वो उसी वजह से है जो दबा रखी हैं चीज़ें। तो उसके लिए ज़रूरी है। और ये ड्रीम इंटरप्रिटेशन से भी हो सकता है कि सपनों में उनको क्या नज़र आता है। तो फ्रॉइड ने ना वो भी एक लिस्ट बना रखी थी कि अगर सपने में ये नज़र आएगा तो उसका ये मतलब है, अगर कुछ और चीज़ दिखती है तो उसका ये मतलब है। तो ड्रीम को भी इंटरप्रेट करते थे। Where the manifest content in dreams is understood as the symbolic expression of the hidden और लेटेंट कंटेक्स्ट। मतलब जो चीज़ें ड्रीम में उनको नज़र आती थी ना, जो कंटेंट वो बताते थे कि उन्होंने सपने में क्या-क्या देखा, वो उसको एक सिंबॉलिक एक्सप्रेशन मानते थे किसी छुपे हुए चीज़ का। कि ड्रीम में अगर जैसे आपने कई बार सुना भी होगा कि लोग, अ, बात करते हैं कि ड्रीम में अगर, अ, किसी को टाइगर नज़र आया तो उसका ये मतलब होता है कि आगे जाके, अ, उनको जो है बहुत सारे अपने फियर का सामना करना पड़ेगा, इस टाइप की चीज़ें। तो जो ड्रीम में मैनिफेस्ट हो रहा है या नज़र आ रहा है, जो चीज़ें ड्रीम में दिख रही हैं, वो किसी छुपी हुई चीज़ का उसका सिंबल है। ये फ्रॉइड ये मानते थे इस चीज़ को। तो internal censorship demands that wish be transformed leading to disguised और सिम्बॉलिक रिप्रेजेंटेशन। ये मान के कि हमारे अंदर की जो सेंसरशिप है, सेंसरशिप का मतलब जैसे हम चाहते हैं कि कुछ चीज़ें सामने ना आए कभी, वो दबी रहे, वो किसी के सामने ना आए, तो वो चीज़ें क्या होती हैं, वो किसी सिंबल की फॉर्म में बाहर आती हैं ताकि वो लोग, दूसरे लोग उसको समझ ना पाए।
वो हमारा अपने आप को प्रोटेक्ट करने का तरीका होता है, टेंशन से, एंग्जाइटी से बचाने का तरीका होता है। The sources of dream content result from lost memory, ये जो ड्रीम्स हमें आते हैं ये लॉस्ट मेमोरी की वजह से, linguistic symbols and repressed experiences की वजह से आते हैं। हमारे पुरानी मेमोरीज हो गई या पुरानी बातें हो गई, कोई लिंग्विस्टिक सिंबल हो गए या कोई रिप्रेस्ड एक्सपीरियंस हो गए जो दबे हुए हैं, उसकी वजह से हमें ड्रीम्स आते हैं। तो dream are the guardians of sleep, that is wish fulfilment that arise in response to inner conflict and tension whose function is to allow the subject to continue sleeping. तो ये अपनी स्लीप को जो ड्रीम्स के थ्रू क्या है, अपनी स्लीप को गार्ड करते हैं ताकि जो पुरानी विशेज़ हैं या पुरानी टेंशन्स हैं दबी हुई हैं वो हमारी नींद ना ख़राब करें। तो हमारी नींद को बचाने के लिए, कंटिन्यू करने के लिए ड्रीम्स आते हैं जो हमारे इनर कॉन्फ्लिक्ट और टेंशन को अपनी नींद नहीं ख़राब करने देते, इसलिए ड्रीम्स आते हैं। मतलब फ्रॉइड ये कह रहे हैं कि जो हमारे मन में जो चीज़ें पर परेशान कर रही है ना, वो हमें ड्रीम्स की फॉर्म में आती रहती है ताकि हमारी नींद ना ख़राब हो। तो dream work is the production of dream during sleep and the translation of demands of arising from the unconscious into symbolic object. तो बेसिकली ये बार बार वही बोल रहे हैं कि जो हमारे अनकॉन्शियस माइंड में जो सिम्बॉलिक ऑब्जेक्ट्स हैं या प्री कॉन्शियस माइंड में जो चीज़ें हैं वो सारी चीज़ें हमें ड्रीम में नज़र आती है। Work is the production of dream during sleep, मतलब स्लीप का काम क्या है कि ड्रीम्स को प्रोड्यूस करे। ना dream interpretation is the decoding of the symbol. तो ड्रीम को जब वो इंटरप्रेट करते थे तो वो डी कोड करने की कोशिश करते थे उन्हीं सिंबल्स को, उन्हीं लेटेंट यानी छुपे हुए कंटेंट को। That is the unconscious and hidden tension and conflict that give rise to dreams. तो उसी को वो बाहर निकालने की फ्रॉइड अपनी थेरेपी में कोशिश करते थे, जो चीज़ें छुपी हुई हैं जो सपनों में आती है लोगों के, और वो उनसे बात करते थे। फ्री एसोसिएशन टेक्निक वही होती है कि जैसे एक बात करते करते दूसरी बात निकलना, दूसरी से तीसरी, ऐसे करते करते वो उनके बचपन में पुराने एक्सपीरियंसेस में, चाइल्डहुड एक्सपीरियंसेस में चले जाते थे, पास्ट मेमोरीज़ के बारे में बातें बाहर आनी शुरू होती थी। और ये बड़ी हिप्नोटिक स्टेज पे चले जाते थे पेशेंट, मतलब ये इतना खो जाते थे उन चीज़ों में, ये रियलिटी से आउट ऑफ टच हो जाते थे। तो हिप्नोसिस का यूज़ करते थे फ्रॉइड। ये हिप्नोसिस एक इस तरह की टेक्निक, मतलब ये डिफरेंट टाइप की हिप्नोसिस है। और फ्री एसोसिएशन का, ट्रांसपेरेंस का, ड्रीम इंटरप्रिटेशन का, ये सारी चीज़ें फ्रॉइड यूज़ करते थे अपने पेशेंट से जस्ट बात करने के लिए, और उसी से उनकी थेरेपी हो भी जाती थी। एक्चुअली में कई ऐसे पेशेंट होते थे जो खाली अपनी मन की बातें करके ही ठीक हो जाते थे। और आज के टाइम पे भी आप साइकोलॉजिस्ट के पास कभी जाओगे तो आप देखोगे कि साइकोलॉजिस्ट आपसे बात ही करता है यूजुअली। एक्चुअल में वो थेरेपी या कोई पर्टिकुलर जो सेशंस, कोई तरीका, टेक्निक तब यूज़ करता है जब बहुत ज़्यादा ही डीप या सीवियर प्रॉब्लम हो, और कई बार तो बहुत सीवियर होती है तो मेडिकेशन भी दी जाती है, तो फिर उसके लिए आपको साइकेट्रिस्ट के पास भेजा जाता है जो एक्चुअली में क्वालिफाइड होता है आपको मेडिसिन देने के लिए। तो इवैल्यूएशन में क्या कह रहे हैं कि there are some criticism of typically raised against the Freudian theory. तो मैंने आपको तो पहले ही बताया था कि इनका जो क्रिटिसिज्म भी काफ़ी आए थे इनकी थ्योरी में, जैसे मैंने आपको कहा था कि इन्होंने सेक्सुअल ड्राइव पे बहुत फोकस कर रखा है अपनी पूरी थ्योरी में, तो क्रिटिसिज्म थे इनकी थ्योरी के। तो एक तो क्रिटिसिज्म ये था कि फ्रॉइड के हाइपोथेसिस जो है वो वेरीफाइएबल भी नहीं है और फॉल्सीएबल भी नहीं है, तो ना तो वो सही है ना गलत है। मतलब जो भी वो बताते हैं कि हमारा आ, हमारे माइंड में मेंटल स्ट्रक्चर होता है इड ईगो सुपर ईगो, तो ना तो वो वेरीफाई किए जा सकते हैं क्योंकि वो साइंटिफिकली कैसे करोगे, एम्पेरिकली कैसे टेस्ट करोगे उसको, उसका कोई तरीका नहीं है साइंटिफिकली वेरीफाई करने का। और ना ही वो फॉल्सीफाई किए जा सकते हैं क्योंकि वो चीज़ें हमारे बिहेवियर में हम देखते हैं कि हमारे बिहेवियर में वो चीज़ें दिखती हैं, तो वेरीफाइबल भी नहीं है, फॉल्सिफाइबल भी नहीं है। It is not clear what would count as evidence sufficient to confirm और रिफ्यूट थ्योरेटिकल क्लेम। मतलब ये क्लियर नहीं है कि किस तरह के एविडेंसेस हमें चाहिए होंगे ये कंफर्म करने के लिए जो उन्होंने बोला है कि हमारे माइंड के स्ट्रक्चर होते हैं सबकॉन्शियस, प्री कॉन्शियस, कॉन्शियस, या हमारा जो अनकॉन्शियस माइंड होता है उसमें डिफेंस मैकेनिज्म, ये सारी चीज़ें गलत भी नहीं है, लेकिन ना हमारे पास कोई एविडेंस है, साइंटिफिकली कोई एविडेंस नहीं है जिससे हम टेस्ट कर सकें, ना हम उनको मना कर सकते हैं, ना हम उसको रिफ्यूट कर सकते हैं। कोई ऐसी थ्योरी भी नहीं है जो कह रही है कि ये गलत है। उसके बाद कोई किसी ने ऐसे इस, इन चीज़ों को गलत कहने की भी कोशिश नहीं की, कोई ऐसी थ्योरी भी नहीं आई जिन्होंने प्रूव कर दिया कि ये गलत है। तो ना तो इनकी थ्योरी सही पूरे तरीके से वेरीफाइएबल है ना पूरे तरीके से फॉल्स है। The theory is based on inadequate conceptualization of the experience of women. और दूसरी बात ये है कि इन्होंने जो वुमेन का जो सब्जेक्ट है, यानी कि जो इनके सब्जेक्ट्स होते थे जिनको ये स्टडी करते थे, उसमें से जो ये थे ये बड़े बायस थे मेल की तरफ, वुमेन की तरफ इन्होंने ज़्यादा ध्यान नहीं दिया, तो उनकी जो इनएडिक्वेट कंसेप्चुलाइजेशन है उनके एक्सपीरियंसेस को इन्होंने जो था ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं दी थी, ये माना जा रहा था, ठीक है। तो इनके जो वुमेन जो क्लाइंट्स होते थे या सब्जेक्ट्स होते थे उसमें वुमेन के ऊपर इन्होंने ज़्यादा ढंग से काम नहीं किया था, स्टडी नहीं किया था। The theory over emphasizes the role of sexuality. तो ये तो वही बात होगी जो मैंने आपको बताई थी कि इनकी सारी थ्योरीज में सेक्सुअलिटी के ऊपर बहुत ज़्यादा ओवर एम्फेसिस है, और ये वुमेन के अगेंस्ट वो थोड़ा सा थे और बायस थे मेल की तरफ, कुछ इस तरह का भी क्रिटिसिज्म आता है कई बार इनकी थ्योरी में। तो ये था इनका पूरा जो सिगमंड फ्रॉइड का जो हमने लास्ट दो तीन वीडियो में पढ़ा है कि इन्होंने क्या क्या थ्योरीज दी थी और क्या क्या चीज़ें इन्होंने बोली थी हमारे बिहेवियर को इन्फ्लुएंस करती हैं और क्रिटिसिज्म्स वगैरह जो हमने पढ़े, और आपने पढ़ते पढ़ते देखा भी होगा कि सारी चीज़ें गलत भी नहीं है, एक्चुअली में वो चीज़ें आपको देखने को मिलती भी हैं। पर बात यही है कि इसको साइंटिफिकली टेस्ट नहीं कर पा रहे हैं और ना ही इसको रॉन्ग प्रूव कर पा रहे हैं, इसलिए ये चलती भी आ रही हैं चीज़ें और इसको साइंटिफिकली ये लोग एक्सेप्ट भी नहीं कर रहे बोल के कि ये साइंटिफिकली ट्रू है। तो ये दोनों चीज़ें हैं ना, ये थ्योरीज बहुत फेमस है सिगमंड फ्रॉइड की और इनको क्रिटिसाइज़ भी खूब किया जाता है। तो अब इसके बाद जो हम नेक्स्ट वीडियो में स्टार्ट करेंगे वो ह्यूमनिस्टिक अप्रोच। फ्रॉइड की कौन सी थी? इनकी थी साइको एनालिटिक अप्रोच। अब स्टार्ट होगी नेक्स्ट वीडियो में जिसको हम बोलते हैं ह्यूमनिस्टिक अप्रोच। तो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो please like share subscribe and thanks for watching.